प्रेडिशनली ऐसा होता था कि आपको एक बजट सेग्मेंट लैप्टॉप मिलते थे और हाइयरेंड लैप्टॉप मिलते थे अगर हम बात करें तो उसमें आप लोगों को एकदम प्रीमियम कंस्ट्रक्शन क्वालिटी आप लोगों को देखने को मिलती थी चाहे आप अच् जो फिनिश मिलेगी काफी ज्यादा अच्छी मिलेगी रगिडनेस उसकी अच्छी मिलेगी और उसके साथ में जो है दोस्तो डेफिनिटली आप लोगों को जो है हाईयरेंड कंफिगरेशन बीट इन टर्म्स आफ प्रोसेसर हुआ रैम हुआ वो चीज़ आप लोगों को द ना मिले भले जो हैं construction quality आप लोगों को जो है प्लस्ट्रिकी प्लस्टिकी देखने को मिले यहाँ जो बजर सेग्मेंट में जो था दोस्तो आप लोगों को एप लोगूं को तो दो सो legitimate देगने को Lenovo Legion 5 Pro की इसकी अगर मैं Global Availability की बात करूँ तो Somewhere in the March आपको देखने को मिल जाएगी लेकिन हाँ इंडिया की बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को quarter 2 देखने को मिल सकता है that is around April को जो है दोस्तों यह वाला laptop आप लोगों को देखने को मिल सकता है और friends मैं बताना चाहता हूँ कि Lenovo की तरफ से जो है Legion 5 Pro यह वाला सबसे पहला model जो है आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा बात करते हैं दोस्तों इसके कुछ basic specifications की और यह laptop जो है क्यों आपको इसके इंतजार करना चाहिए वो भी मैं साथ में आप लोगों को बताऊंगा by the way friends यहाँ पर अगर आप पहुची चुके हैं तो मेरी चैनल को जो है जरूर subscribe करके चाहिए और कुछ budget laptops की link जो है मैंने आप लोगों को description box में दे दी है वहाँ पे जाके इन्हें आप जरूर check out कर सकते हैं आपका क्या मानना है दोस्तो इस laptop के बारे में मुझे comment section में जरूर चलते हैं इनके basic specification के page पे सबसे पहली जो मैं चीज आपको दिखाना चाहता हूँ वह है दोस्तो display डिस्प्ले आप लोगों को जो है brightness आपको देखने को मिलती है यहीं से जो है दोस्तो overall laptop का मैं कहूंगा कि किस तरीके से laptop evolve होगा यह आपको जो है clear हो जाएगा बात करते हैं दोस्तो यहाँ पे weight की तो once again 2.45 kg weight आपको देखने को मिलता है cheaper variant भी जो है जरूर आप लोगों को इसमें देखने को मिल जाएगा लेकिन यहाँ पे अगर हम processor की बात करें तो दोस्तो आप लोगों को यहाँ पे up to only Ryzen 7 देखने को मिल जाता है not Ryzen 9 which is I think a good thing देखिया आप लोगों को एक अच्छे quality का hardware मिल रहा है और मैं कहूंगा decent से कुछ अच्छे specifications यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहे है which is very good now अगर मैं बात करूं India की तो दोस्तो Lenovo Legion 7 वाली जो series होती है वो काफी ज्यादा महंगी होती है means आप माथा पीड़ दोगे इतनी जादा महंगी like 1,94,000 से तो पिछली बार वो वाली series चालू हुई थी लेकिन इस series का ऐसा नहीं है दोस्तो यह वाली series somewhere around जो है आप लोगों को 1,20,000 तक जो है इंडिया में देखने को मिल जाएगी now considering जो यह चीज offer कर रही है जो यह display offer कर रही है दोस्तो जो यह form factor offer कर रही है उस असाब से मैं कहूंगा कि यह price जो है ठीक थाक बनता है बाकी अगर यहाँ पे Ryzen 7 लिखा हुआ है और Ryzen 5 वाला variant भी अगर यहाँ पे आता है मैं कहूंगा दोस्तो वो वाला variant जो है हिट होने वाला है इंडिया में launching कैसी होती है मैं बताता हूँ especially Lenovo Legion series की देखिए दोस्तो सबसे base variant पे मैं पिछले साल की बात करता हूँ आप लोगों को जो है Lenovo Legion 5i देखने को मिल दा था ताकि जो है budget gamers उसको खरीद ले लेकिन Lenovo Legion 7 था दोस्तो वो वाला जो था सरिफ पर सरिफ higher end variant पे launch हुआ था तो definitely दोस्तो यहाँ पे company Lenovo especially कोशिश करती है कि इनके जो higher end variant है वो budget end variant को खान जाए तो हो सकता है कि इस वाले laptop का भी जो एक ही variant जो है आप लोगों को इंडिया में देखने को मिले जो की हो सकता है कि RTX 3070 के साथ में आए finger cross let's hope कि RTX 3060 with Ryzen 5 जो है इंडिया में जरूर देखने को मिले क्योंकि दोस्तो मानो ना मानो customers की thinking ऐसी रहती है कि अगर थोड़े पैसे extra डालके हमें कुछ अच्छे quality का hardware मिल रहा है भले थोड़े specifications मैं कहूंगा थोड़े decent ही क्यों ना मिले लेकिन उस चीज़ का मज़ा ही कुछ और होता है क्योंकि इंडिया है दोस्तो यहाँ पे laptop सिर्फ और सिर्फ gaming के लिए use नहीं होता है we use it for all type of purpose be it media consumption हो गया और कुछ तो इसे bluetooth speaker की तरही laptop को बजा लेते हैं color की बात करता हूँ दोस्तो यहाँ पर तो आप लोगों को जो है कई सारे color यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे चाहे white हो और चाहे grey color का भी जो है आप लोगों को देखने को मिल जाता है बात करते हैं दोस्तो इसके कुछ photos की जो कि मुझा लगता है कि आप लोगों को बिलकुल देख लेनी चाहिए तो overall 16 is to 10 का जो है aspect ratio आप लोगों को देखने को मिलता है दोस्तो और port situation की बात करूँ तो friends यहाँ पर port situation पीछे की तरफ निकल कर आती है which I think is a very good thing कि जो setup आपका होने वाला है वो काफी ज़ादा clean आपको जो है यहाँ पर दोस्तो देखने को मिलने वाला है उसके बात करूँ और कुछ चीजों की तो दोस्तो Bluetooth 5.1 और आपको जो है काफी चालरी चीजें यहाँ पर देखने को मिल जाती है जैसे वाइपाई 6 पोर्ट सिच्वेशन हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तो रियर साइस का जो पोर्ट है वहाँ पर आपको जो है तीन USB यह देखने को मिलते हैं एक पोर्ट सिच्वेशन यहाँ पर आपकी सारी कवरड़ रहती है